हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel law study पर। Channel को Subscribe कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि इस चैनल की नई अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे और इस वीडियो को भी लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं।
आज की इस वीडियो में आप सभी को माध्यस्थम् एवं सुलह अधिनियम 1996 के माध्यस्थम् के प्रकार के बारे में बताने जा रहे हैं। माध्यस्थम् के प्रकार तदर्थ माध्यस्थम् संविदात्मक माध्यस्थम् संस्थागत माध्यस्थम् सांविधिक माध्यस्थम्। तदर्थ माध्यस्थम् का प्रयोग उस समय किया जाता है जब कोई विवाद कारोबार से संबंधित संव्यवहार से उत्पन्न होता है, जिसे पक्षकार आपसी बातचीत या सुलह द्वारा नहीं सुलझा सकते हैं। संविदात्मक माध्यस्थम् यह मुख्यतः व्यापार, औद्योगिक कारोबार, वाणिज्यिक संव्यवहारों में नियुक्त किया जाता है। यह पक्षकारों के मध्य की गई संविदा का एक खंड होता है। संस्थागत माध्यस्थम् जब पक्षकार अग्रिम रूप से इस बात की सहमति करते हैं कि उनके बीच व्यापारिक या वाणिज्यिक कारोबार उत्पन्न होने वाले मन मुटाव या विवादों के निपटाने के लिए वे किसी ऐसी नामित माध्यस्थम् संस्था को निर्देशित करेंगे जिसके कि उनमें से एक या अधिक पक्षकार सदस्य हैं। सांविधिक माध्यस्थम् यह विधि के प्रावधानों के अंतर्गत नियुक्त माध्यस्थम् है। इसके अंतर्गत पक्षकारों की सहमति का प्रश्न नहीं उठता है। यह पक्षकारों के लिए अनिवार्य तथा बंधनकारी है।
तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, साथ ही चैनल को Subscribe करें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि इस चैनल की सभी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। Lawsstudy.